हाय फ्रेंड्स, आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग DSSSB PRT के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर रहे हैं, तो उसमें आज का जो वीडियो है उसमें हम लोग जो मैथ का पोर्शन था 2022 में जो एग्जाम हुआ था DSSSB PRT का, उसी को सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज का पहला प्रश्न क्या है आप लोगों का। आज का पहला प्रश्न है ए बी सी जो कि अनुपात में दो अनुपात तीन अनुपात छः के, तो ए बट्टे बी, बी बट्टे सी और सी बट्टे ए का मान क्या होगा। तो दिया क्या है, ए बराबर दो दिया हुआ है, बी बराबर तीन और सी बराबर छः। देखिए ये जो संख्या दिया हुआ है इसका हम लोग एलसीएम ले लेंगे। क्या ले लेंगे, एलसीएम। तो हम लोग एलसीएम जब लेंगे तो क्या आएगा, इन सबका एलसीएम आएगा छः। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए एलसीएम तो छः आ गया। उसके बाद क्या करेंगे, देखिए बोला है ए बट्टे बी, तो ए बट्टे बी क्या है, ए बट्टे बी है दो, यहाँ पे ए का मान दो दिया हुआ है और बी का मान क्या है तीन, तो यहाँ तीन और एलसीएम क्या है छः। इसको जब हम लोग काटेंगे दो, तो कितना बार कितना आया आप लोग का चार। ए बट्टे बी जो है वो चार आ गया आप लोगों का। फिर उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, बी बट्टे सी, बी का मान क्या है तीन और सी का मान क्या है छः और एलसीएम कितना है छः। इसको देखिए काट देंगे तो क्या आएगा तीन आएगा। उसके बाद हम लोग क्या निकाल लेंगे, उसके बाद क्या पूछा है सी बट्टे ए, तो सी का मान क्या दिया हुआ है छः और ए का मान क्या है दो और एलसीएम कितना था छः। इसको जब इससे काटेंगे तो तीन बार में कटेगा और कितना आएगा आप लोग का, इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे छः दिन बारह छत्तीस अट्ठारह, तो आप लोग का क्या आ गया फोर अनुपात थ्री अनुपात और अट्ठारह। आप लोग का क्या आ गया फोर अनुपात थ्री अनुपात अट्ठारह, जो कि आप लोग का ऑप्शन जो बी है ये सही है। अगला प्रश्न पूछा है एक से दो सौ तक कितनी संख्याएं नौ से विभाज्य हैं। देखिए आप लोग पहली संख्या आप लोग का क्या हो जाएगा नौ हो जाएगा और दूसरी संख्या क्या होगा, मान लीजिए नौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह, तो ऐसे ही हम लोग जाएंगे कहाँ तक दो सौ तक। तो देखिए दो सौ तक, दो सौ के पहले कौन सी संख्या होगी, दो सौ के पहले आप लोग का, अगर हम लोग पहले नाइन का मल्टीप्लाई ऑप्शन से करते हैं बाईस में, बाईस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा नौ दूनी अट्ठारह हासिल एक, नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस, मतलब एक सौ अट्ठानवे। दो सौ तक बाईस संख्या ऐसी है जो कि नौ से विभाज्य हैं। आप लोग का ऑप्शन ए है ये सही है। अगला प्रश्न बोला है एक व्यक्ति द्वारा पंद्रह वर्षों में मूलधन पर प्राप्त किया गया साधारण ब्याज मूलधन का एक सौ अस्सी प्रतिशत है। तो देखिए आप लोग का दिया क्या है, टी बराबर दिया है आप लोग का पंद्रह वर्ष और जो एस आई है वो क्या बोला है जो प्रिंसिपल का 180 प्रतिशत है, 180 प्रतिशत है, तो आर बराबर क्या होगा? दर पूछा है हम लोगों से, क्या पूछा है? दर पूछा है। देखिए एक फार्मूला आप लोग जानते होंगे, एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी बट्टे हंड्रेड। देखिए ये इसको हम लोग 180 प्रतिशत दिया है, तो एस आई को हम लोग ये लिख सकते हैं, एस आई बराबर हम लोग लिख सकते हैं, एस आई बराबर यहाँ पे जब हम प्रतिशत को चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट एट और क्या दिया है पी, तो यहाँ पे इंटू पी कर देंगे। अब हम लोग इसका मान रख देते हैं। चलिए अब हम लोग मान रखते हैं और देखते हैं हम लोग का ये जो फार्मूला है आप लोग का, इसी पे हम लोग इसको रख देते हैं। पूछा कि आर, तो इसको देखिए आर बराबर हम लोग लिख सकते हैं एस आई इंटू हंड्रेड बट्टे आपका हो जाएगा पी और टी। तो देखिए एस आई कितना है, एस आई आप लोग का है one point eight P into hundred बट्टे यहाँ पे पी को ऐसे ही रख देंगे हम लोग, और टी का मान कितना दिया है पंद्रह। तो देखिए इस पी से इस पी को हम लोग काट देंगे। अब इसका जब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी बट्टे पंद्रह। अब इस पंद्रह को जब हम उसमें भाग देंगे, पंद्रह एकम पंद्रह आपका हासिल कितना बचा तीन, और पंद्रह दूना तीस आप लोग का कट गया। मतलब आप लोग का आर बराबर कितना आया, आर बराबर आया बारह प्रतिशत, जो कि ऑप्शन ए जो है ये सही है। अगला प्रश्न है, ऋषभ किसी कार्य को चार बट्टे पाँच भाग को सोलह दिनों में पूरा कर सकता है। रानी ऋषभ से दो गुना कार्य कुशल है, तो रानी अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगी? तो देखिए ऋषभ क्या है, देखिए ऋषभ जो है वो चार बट्टे पाँच भाग को सोलह दिन में करता है। तो देखिए इस चार से इसको हम लोग काटेंगे चार बार में, मतलब ऋषभ कितने दिन में करेगा, बीस दिन में। और इस पाँच का जब हम लोग इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा, बीस दिन। उसके बाद क्या बोला है, जो रानी है, जो रानी है वो ऋषभ से कितना दो गुना कुशल है। तो ऋषभ का कितना कार्य दिन था, बीस, अब बट्टे दो कर देंगे तो हम लोग को मिल जाएगा कि रानी कितने दिन में करेगी, दस दिन में। जो कि आप लोग का ऑप्शन जो ए है ये सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या बोला है, अगला प्रश्न बोला है एम प्लस एन जो है उसका पंद्रह प्रतिशत और एम माइनस एन जो है उसका पैंसठ प्रतिशत बराबर है, तो एम एन का कितना प्रतिशत होगा। देखिए इसको हम लोग इसको लिख सकते हैं M plus N into point fifty और इसको लिख सकते हैं M minus N into point sixty five. अब चलिए हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसका करेंगे इसमें मल्टीप्लाई, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पॉइंट फिफ्टी एम प्लस फिर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, पॉइंट पंद्रह एन बराबर। तो ऐसे ही इसमें भी करेंगे तो कितना हो जाएगा, sixty five M minus point six five N. अब देखिए इसको हम लोग ये जो ये है इसको इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएगा, point one five M minus point six five M बराबर minus point six five N. अब इसको इस साइड लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे साइन किसका है, प्लस का है, तो क्या हो जाएगा minus point one five N. तो ये इसमें से घटाएंगे तो कितना आएगा आप लोग का, ये आप लोग का आ जाएगा minus point five zero M, और इधर कितना आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे माइनस प्लस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा माइनस आप लोग का पॉइंट पैंसठ जो सिक्स फाइव है उसमें वन फाइव को हम लोग जोड़ेंगे तो कितना आएगा एट जीरो यन। तो यम बराबर क्या हो जाएगा, यम बराबर आप लोग का हो जाएगा आठ बट्टे पाँच यन। उसके बाद पूछा, बोला क्या है, बोला कि यम यन का कितना प्रतिशत है। तो देखिए आप लोग जो यम बराबर हम लोग कर देंगे आठ बट्टे पाँच इंटू हंड्रेड, तो हम लोग को पता है पाँच से काटेंगे इसको कितनी बार में कटेगा, बीस पंजे सौ होता है। अब बीस का जब आठ में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना निकल कर आएगा एक सौ साठ प्रतिशत, जो कि आप लोग का ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, एक नए मिश्र धातु प्राप्त करने के लिए साठ केजी मिश्र धातु ए और अस्सी केजी मिश्र धातु बी के साथ मिलाया जाता है। यदि मिश्र धातु ए में जस्ता तथा तांबा का अनुपात जो सात पाँच का है और मिश्र धातु बी में जस्ता तांबा का अनुपात कितना है तीन सात का है, तो नई मिश्र धातु बताइए। ए बराबर कितना दिया हुआ है साठ और बी बराबर कितना दिया हुआ है अस्सी। उसके बाद ए में जस्ते का मिश्र कितना होगा, तो चलिए हम लोग यहाँ पे ए का निकालते हैं। ए में जस्ता, ए में जब हम लोग जस्ता निकालेंगे तो क्या करेंगे, देखिए साठ दिया हुआ है ए का और उसके बाद इसका अनुपात कितना है सात और पाँच का, इन दोनों को जब हम लोग इसको दोनों को जब हम लोग ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा बारह, तो बट्टे बारह और कितना निकालना है जस्ता का निकालना है। देखिए जस्ता, जस्ता कितना दिया हुआ है सात दिया हुआ है, तो देखिए बारह पंजे साठ और सात पचे पैंतीस, मतलब पैंतीस केजी निकल कर आया ए का। और बी में जब हम लोग जस्ता निकालेंगे तो बी का जस्ता निकालेंगे तो बी का कितना दिया हुआ था, 80, तो यहाँ पर हम लोग 80 रखेंगे इंटू इन दोनों का जब जोड़ेंगे हम लोग, इसको दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 10 आएगा। और इसमें जस्ता कितना है, जस्ता देखिए यहाँ पे 3 है, तो जस्ता यहाँ कितना है, 3 है, तो यहाँ पर हम लोग 3 रख देंगे। और 10 से जब इसको काटेंगे तो कितनी बार में कटेगा, 8 बार में। और इन दोनों का जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 24 के जी। उसके बाद पूछा है नई मिश्र धातु में जस्ते का अनुपात क्या होगा। देखिए दोनों जस्ते का हम लोग निकालिए तो यहाँ पे लिख देंगे नई जस्ता का मिश्र धातु, धातु क्या होगा, इन दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे, जो 35 और 24 आए इसको ऐड कर देंगे तो कितना आएगा, 59 केजी। यही आप लोग का आंसर हो जाएगा जो कि ऑप्शन ए में है। ऑप्शन ए जो है आप लोग का ये सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या बोला, एक वर्ग का परिमाप भुजा से 36 सेंटीमीटर अधिक है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए परिमाप कितना दिया हुआ है, परिमाप दिया हुआ है भुजा से 36 सेंटीमीटर अधिक है, मतलब 36 प्लस ए है, ए क्या है, भुजा है। और वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का जो परिमाप होता है वो होता है फोर ए। तो चलिए अब लोग हम इस पे माप रख देते हैं। देखिए वर्ग का परिमाप कितना दिया हुआ था, 36 है, तो हम यहाँ लोग यहाँ पे लिख देंगे कितना, 36 प्लस ए बराबर क्या रखेंगे, फोर ए। देखिए उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, 36, और देखिए ए प्लस है, इधर जाके क्या होगा, माइनस हो जाएगा। फोर ए था माइनस ए कर देंगे हम लोग तो कितना हो जाएगा, 36 बराबर थ्री ए। तो ए बराबर कितना हो जाएगा हम लोग का, छत्तीस बट्टे तीन, ए बराबर आ जाएगा आप लोग का बारह। ए बराबर क्या आ गया, बारह। लेकिन पूछा क्या था, पूछा है क्षेत्रफल क्या होगा। तो देखिए वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा का स्क्वायर। तो भुजा कितना है हम लोग का, बारह इंटू बारह कर देंगे तो कितना आएगा, एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। आप लोग का जो ये ऑप्शन ए है ये सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या बोला है, बोला है कि एक दूध व्यापारी पचास रुपये प्रति लीटर की दर से चालीस लीटर दूध खरीदता है। मतलब किस खरीदता है, मतलब सीपी क्रय मूल्य क्या हो गया उसका, पचास इंटू हम लोग चालीस कर देंगे तो हम लोग को सीपी पता हो जाएगा। इसका जब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, पाँच चौका बीस और दो जीरो, दो हज़ार रुपये। मतलब उसका जो सीपी है वो दो हज़ार रुपये है। फिर उसके बाद क्या करता है कि उसमें बारह लीटर पानी मिला देता है। देखिए जो ये चालीस लीटर है दूध, इसमें बारह लीटर पानी मिला देता है। मतलब दूध कितना था आप लोग का, दूध था चालीस लीटर, लेकिन इसमें पानी कितना मिलाता है? बारह लीटर, जोड़ेंगे तो कितना आएगा? बावन लीटर। तो क्या हुआ, एस पी जो है वो बावन लीटर और कितने के चालीस रुपये प्रति लीटर बेच देता है। तो एस पी जो है चालीस, इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा एस पी कितना होगा। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, चार दूनी आठ और चार पंजे बीस और एक ये जीरो को यहाँ उतार देंगे, मतलब एस पी कितना आया? दो हज़ार अस्सी रुपये। खरीदा कितने में? दो हज़ार में, और बेचा कितने? दो हज़ार अस्सी रुपये में। तो उसको कितने फायदा हुआ? फायदा तो उसको लाभ जो है प्रो, उसको जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितने का हो रहा है? अस्सी का हो रहा है। लेकिन पूछा कि लाभ प्रतिशत क्या होगा, तो जो ये अस्सी रुपये प्रॉफिट हो रहा है उसको किस पे हो रहा है? इस सीपी पे हो रहा है। मतलब ये जो दो हज़ार रुपये दिया, दो हज़ार रुपया खरीदा, इसी पे तो उसको अस्सी रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। और इसको प्रतिशत में चेंज करने के लिए हम लोग सौ से मल्टीप्लाई करने। देखिए ये दो जीरो से दो जीरो काट दिए, अब बीस चौक का कितना होता है? अस्सी, मतलब उसको कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? चार प्रतिशत का लाभ हुआ। आप लोग का ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जो कि चार प्रतिशत को लाभ हुआ। अगला प्रश्न क्या बोला है आप लोग का, अट्ठारह minus three into four plus two. तो इसको हम लोग बोर्ड मास से करेंगे। तो बोर्ड मास में क्या होता है, देखिए पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, तो ब्रैकेट तो इसमें दिया हुआ नहीं है, फिर उसके बाद ऑफ को, तो ऑफ भी नहीं दिया हुआ है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, डिवीजन मतलब भाग करते हैं, तो भाग भी नहीं दिया है। फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई क्या है आप लोग का, थ्री इंटू फोर का दिया हुआ है, तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो अट्ठारह माइनस बारह हो जाएगा प्लस दो। उसके बाद एडिशन मतलब जोड़, जोड़ेंगे, तो देखिए इस दो को इस अट्ठारह से जब हम लोग जोड़ेंगे तो कितना होगा, बीस माइनस बारह, उसके बाद घटा देंगे, तो घटा देंगे तो कितना आएगा, आठ। यही आप लोग का आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न है आप लोग का, वह सबसे बड़ी संख्या क्या है जो छिहत्तर, तीन सौ दस और चार सौ तिरसठ को विभाजित करने करें जिससे प्रत्येक स्थिति में शेषफल चार बचे। तो हम लोग करेंगे क्या, देखिए जो छिहत्तर में से चार माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी टू। फिर तीन सौ दस में चार माइनस करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ छः। फिर चार चार सौ तिरसठ में हम लोग चार माइनस करेंगे तो कितना आएगा, चार सौ उनसठ। तो इनका हम लोग क्या करेंगे, सबसे बड़ी संख्या बोला है, मतलब कि हम लोग को एच सी एफ निकालना होगा। तो एच सी एफ चलिए हम लोग निकालते हैं, तो बहत्तर का एच सी एफ निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, देखिए दो दूनी चार दूनी आठ, आठ त्रिक के चौबीस तिया बहत्तर, फिर उसके बाद तीन सौ छः का निकालेंगे, तो तीन सौ छः का हम लोग निकालेंगे, कितना आएगा आप लोग का, two into three into three into सत्रह कर देंगे तो तीन सौ छः आ जाएगा। उसके बाद क्या है बो, बोला है चार सौ तिरसठ, चार सौ तिरसठ का क्या आएगा आप लोग का आएगा three into three into three into सत्रह। तो देखिए इनमें कामन क्या, देखिए एक कामन ये है आप लोग का, एक कामन ये मिल गया और एक कामन ये, तो आप लोग का एच सी एफ कितना आ गया, एच सी एफ आ गया आप लोग का थ्री इंटू थ्री बराबर नाइन। नाइन ऐसी संख्या है जो छिहत्तर, तीन सौ दस और चार सौ तिरसठ में भाग देंगे हम लोग तो चार से बचेगा। तो आप लोग का ऑप्शन जो बी है ये सही है। अगला प्रश्न पूछा है, कई पुरुष एक होटल में गए तथा प्रत्येक ने उतने ही रुपए खर्च किए जितने पुरुष थे। यदि खर्च किया गया धन सत्रह हजार चार सौ चौबीस रुपये है तो पुरुषों की संख्या क्या हो गई। देखिए हम लोग वर्ग निकाल देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा। ये जो सत्रह हजार चार सौ चौबीस रुपये का अगर हम लोग वर्ग निकाल देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा कि कितने पुरुषों की संख्या है। तो वर्ग निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले पेयर बनाएंगे। देखिए यहाँ पे दो का पेयर, अब यहाँ पे क्या तीन संख्या था, तीनों को ले लेंगे, तीनों को ले लेंगे। तो अब ऐसी संख्या स्क्वायर करेंगे जो कि इसके आसपास का होगा। तो देखिए बारह का स्क्वायर क्या होता है, एक सौ चौवालीस, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है और चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है। मतलब एक सौ छियानवे जो चौदह का स्क्वायर है इससे बड़ा हो गया। तो हम लोग क्या करेंगे, तेरह का स्क्वायर लेंगे, तेरह का स्क्वायर लेंगे, यहाँ पे हम लोग तेरह का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ उनहत्तर। एक सौ उनहत्तर हम जब इसमें घटाएंगे तो कितना आएगा आप लोग का पाँच, और उसके बाद ये दोनों संख्या उतारेंगे, एक संख्या नहीं उतारेंगे तो यहाँ पे चौबीस, इनको जोड़ देंगे हम लोग तो कितना आएगा छब्बीस, और यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, तेरह बार गया है। उसके बाद देखिए अगर हम लोग इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दें तो कितना आएगा, दो दूनी चार, और आप लोग का छब्बीस दूना कितना होता है बावन, आप लोग का कट गया, मतलब एक सौ एक सौ बत्तीस का ये वर्ग है। तो आप लोग का आंसर कितना होगा, एक सौ बत्तीस पुरुषों की संख्या थी। तो आप लोग का जो ऑप्शन बी है ये सही है। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है x बराबर माइनस एक है तो x का cube plus four x plus बारह का मान क्या होगा। तो चलिए हम लोग मान को रख देते हैं। देखिए यहाँ पे माइनस एक का क्यूब कर देंगे और क्या है प्लस फोर इंटू माइनस एक प्लस बारह, इसका करेंगे तो कितना आएगा, माइनस एक आएगा। ये इसका जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस फोर और प्लस बारह, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस पाँच प्लस बारह। अब देखिए इसमें जब हम लोग माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सात आएगा। तो आप लोग का जो आंसर ए है ये सही है। अगला प्रश्न है आप लोग का, एक ठोस बेलन को पिघलाकर ठोस घन बनाया गया, तो बेलन के आधार की त्रिज्या चौवालीस है, मतलब कि आर बराबर चौवालीस है, इसकी ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है, मतलब एच बराबर कितना दिया हुआ है, चौदह। और घन की भुजा क्या, देखिए यहाँ पे घन की भुजा क्या बोला है, ग्यारह सेंटीमीटर। तो कितने घन बनेंगे, तो हम लोग एक साइड क्या लिख लेते हैं, एक साइड बेलन और एक साइड हम लोग क्या लिखेंगे, एक साइड हम लोग लिखेंगे घन। तो देखिए बेलन का जो आयतन होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, और घन का आयतन क्या होता है, घन का आयतन होता है ए का क्यूब। तो देखिए यहाँ पे पाई का मान क्या होता है, पाई का मान होता है बाईस बट्टे सात, और आर का मान कितना दिया है चौवालीस, तो चौवालीस इंटू चौवालीस कर देंगे हम लोग, इंटू एच का मान कितना है चौदह, और यहाँ पे क्या करेंगे, ए का मान कितना दिया हुआ है ग्यारह का क्यूब है, तो ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह कर देंगे। अभी सात को हम दो बार, अब फिर क्या है हम लोग का बाईस इंटू चौवालीस इंटू चौवालीस इंटू दो, और इधर क्या, इधर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह का क्यूब कितना होता है एक हज़ार तीन सौ इकतीस, और इसको जब हम लोग गुणा कर देंगे कुल का मल्टीप्लाई, तो हम लोग का मल्टीप्लाई करने में कितना आएगा, हम लोग का आएगा पचासी हजार एक सौ चौरासी। तो अब हमसे पूछा है कितने घन बनेंगे, तो देखिए घन कितने बनेंगे उसको निकालने के लिए हम लोग क्या करें, ये जो आया है पचासी हज़ार एक सौ चौवालीस, इसमें अगर हम लोग एक हज़ार तीन सौ इकतीस भाग दे देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा। चलिए देखिए पचासी एक सौ चौरासी में इससे भाग देंगे तो कितने बार में कटेगा, ये कटेगा आप लोग का चौंसठ बार में, तो कितने घन बनेंगे चौंसठ। तो जो कि आप लोग का ऑप्शन जो ए है ये सही है। तो फ्रेंड्स आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। अगली वीडियो में हम लोग किसी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स थैंक यू.